यो वाट्स अप गाइस कैसे आप सबी लोग वेलकम बाक टू निदर गेम प्ले वीडियो तो गाइस आर आज हम लोग दुबारे से के लिए जा रहे हैं जीडिये फाइव तो जैसा कि आप सबी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में बिग माफिया के भाई ने बॉस का रियल ब्रदर है मतलब यार अभी बिग माफिय का भाई चाहता है इन दोनों की वह आपस में लड़ाई करा दे मिंस दोनों भाईयों की आपस में लड़ाई होईगी फाइदा हमें हो जाएगा बीच में सजाकरम दोनों को निप्टा दिगों फ्रैंक लिंग को मैं मिलने के लिए बुलाया था यहां पर आप अभी आज हमें काफी सारा काम है जो कि काफी ज़्यादा बढ़िया भी है तो भी फिलाल पहले मैं उठता हूं हाँ आप सब लोग को याद होगा कि जो रेसिंग टॉर्णमेंट हम लोग जीते थे उस रेसिंग टॉर्णमेंट मे आने की पर्मिशन दे दे और वैसे उसके अच्छी कासी बात चीत है और मिलेटरी कानल ने पर्मिशन दे दी और अपनी जो ट्रेन है वो इस ताइम पर में ट्रैक पर खड़ी भी है मुझे कॉल आ चुकर बहुत जल्दी से जल्दी आओ और यहां से तुमें ही जाना लेगी मैं काफी ज्यादा कन्फ्यूज हो रुका हूं कि आखिरकार में गाडियां लेकर कहां जाओंगा क्योंकि आर देखो सीधी सी बात है अपना नया वाला शोरूम अभी तक बनानी है और पुराने वाले शोरूम में ले जाओंगा ना गाडियां तो बहुत टाइम मैं पालो अभी तो आप लोग को याद हुगा कि जो मैंने काउपैरिको आई-लेंड में मदράदgener के सारी मद्रादो के ν Hebrews रूपियों की घर से मदराजों के लिए जो फाइल्स तुराई थी वो फाइल्स तो भी अभी घर पर ही रह गई है तो ताइम मिलेगा तो लगी हाथ में मैं फाइल्स उसको दे दूंगा क्योंकि भाई वो उसके लिए बहुत जादा और वो जो दूसरे वाला बैग है ना गाइस वो हम लोग बिग माफ़े के भाई के कहने पर उसके पास लेके जाएंगे क्योंकि वही है वो बैग जो कि हमें डगगन बोस की घर तक कैसे भी करके पहुचा आना है ताकि हम लोग अल रूबियो को ये बोल पाएं कि ये जो चोर लगवाई यह पूरी उसी के लिए थी और हमने वह चुरा लिया है और वही टाइकर अगर हम लोग बोलनेगे कि डगगन बोस ने चोरी करवाया तो दोनों भाईयों कि वैसे इतनी चौता तकडी लड़ाई है और इस बार तो भाई एक दूसरे को मारने के लिए तो वैसे बोस नहीं मारेगा एल रूबियों से खुच जाके मारेगा बट वैसे मैं 100% शेयर नहीं कि अल रूबियों से मार भी पाएगा या फिर नहीं क्योंकि पहले तो डगगन बोस कमजोर था बट अभी उसके पास जो सिक्योरटी है ना वह नौर्थ एंक्टन का मालिक है और उस गाड़ी को ना भी बहुत भगाता हूं और सीधा मुझे वहाँ पर लेकर चलना है अपनी ट्रेन को लास्ट टाइम यह लोगों ने रुक्वार रगा था 20-30 मिनट का टाइम है उसके बाद इनोंने बोला है कि यह ट्रेन को वापिस सी साइड वाले ट्रैक पर लगा देंग इतना हो रहा होता है इसके मैं भर भर के मारता भी इतनी जादा स्लो चला रहा है अपनी गाड़ी जवर दस्ती ठुक गए तो के गाइस लेट्स को फाइनली हम लोग अपनी गाड़ी लेके पहुच चुक हैं सीधा उस जगह पे जहां पर इन लोगों ने अपनी ट्रेन को रोखा हुआ था और फाइनली गाइस अभी इन लोग ने अपनी ट्रेन को जो है में ट्रैक पे लगा दिया है मैं काम करता हूं गाइस अपनी गाड़ी को ना यही पर साइड में पार कर देता हूं और लगी हाथ ना इसको भी ट्रेन पे लोड करवा लेंगे क्योंकि सीधी ऑफिसर चेक कर रहा है और यह ट्रेन के ड्राइवर की भाई अभी लग रहा है बहुत गंदी वाली यहां पर कुटाई वने वाली है फिलाला भी हमें इससे कोई मतलब नहीं है यह कुछ ड्रक्स लेकर जा रहा था गंदी कुटाई होगी चलो कोई नहीं फिलाला भी को निकलो एकसिस सब दे रहा है दस मिनट का ट्राइम वरना यहां पर दूसरी आने वाली है चलो चलो जल्दी से हम लोग ट्रेन में बैठते हैं और यहार मुझे टाप के जाना पड़ेगा अभी ट्रेन के अंदर बैठने के लिए तो ओकी गाईस लेट्स को भी फिलाल मैं क्योंकि ट्रेन अगर जादा स्पीड में गई न तो भाई यह फिर पट्री से गिर सकती है डी रेल हो जाएगी बहुत गंदी थरा इसलिए थोड़ा वो समयल के चलांगे कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है काफी जदा अच्छा लग रहा है और बड़े दिनों बा 6 7 8 9 10 11 काफी सारी सही सही गाड़े हैं यह तो जो टॉप पे आप देख पा रहे हो ना यह सारी जीव आगन है और इसके नीचे फरारी है और पीछे के साइड पे भी काफी अलग-अलग कार्स आई हैं तो के काईस चैसा कि आप लोग यहां पर देख पा रहे हो बीना फिला जमीन ही लगे थी मतलब अपना जो एंजन पूरा हिल गया था क्योंकि भाई जितने भी कट है ना यहां पर 40 किलोमेटर पर हार की स्पीड भी ज्यादा पढ़ जाती है उपर आप लोग रैट वाला मीटर देख पार हो भाई कैसे बढ़ता जा रहा है बहुत कम स्पीड बह समय यहां से थोड़ा बहुत आगे और जाना है अपनी भाई कोई गाड़ी उपर भीड़ी तो नीना भाई कसम से पूरा फ्लाइवर के एक तम जस्त नीचे से निकली है वरना तो भी ठुक जाती गंदी तरह और हमें यहीं पर अपनी ट्रेन को लेकर आना था अभी मुझे देखना पड़ेगा कि मुझे अपनी ट्रेन रोकनी कहां पर चाहिए क्योंकि उस बंदे का जो गिराज है ना वो यहीं कहीं पर पास में मुझे यह डंग से जगा भी मतलब जगा तो पहचान में आ रहे है वर उसके गिराज के एक्जक्ट लोकेशन कहां पर है वो मुझे हुआ पड़ेगा अमें ज्याधा चलना पिर नहीं पड़ेगा यहां पर एकदम उसके गिराज के सामने ही मैं अपनी ट्रेन पर आईों एधर सारी गाड़े यहां वैज दिसी यहां इंछ चुकि है वोरा सामने उसका गेराज अपनी ट्रेन को हम लोग यहीं पर रोक देते हैं अभी जल्दी से चलके मैं उससे बात करता हूं अभी मिरकु ना गाइस उससे मतलब की वो रैंप्स लाने पड़ेंगे जिससे अपनी जो गाड़िया है वो धीरे-दीरे करके इस ट्रेन की गाड़ियां लेकर हम लोग आए हैं कोई लोस्त गांग का बंदा आजा और चिर्ड के हमारी गाड़ी तोड़ दे या फिर भाई पूरी ट्रेनी चुरा कर ले जाए कासम से बहुत जाता नुकसान हो जाएगा बहुत जादा मेहनत लगे हैं यहां तक लाने में फिलाल य यहां पर जो गिराज स्टोर है यह खुल चुका है और यह गिराज सची में कितना जादा घटी है यहां पर अपनी गाड़ियां आ भी नहीं पाएगी बैनी ने क्या सोच समझके में यह जगा दिया है और यह सब जी का गिराज है खैर चोड़ो इसके मूह के आगे मैं इसक साइड पर चले जागी तू सफाई कर ले भाई इस गैराज को कितना भी साफ कर ले यह एच्छा नहीं होने वाला भाई इसको तोड़ के बनाना पड़ेगा दुबारा वैसे नहीं यार गैराज बड़ा है समानों मान तोड़ा साइड करेंगे तो एक दो तीन चार गाड़ उतारें एक-एक करके पीछे की तरफ में यह है टाइरेंट यह है जैनोट रॉनो और यह उपर कौन सी गाड़ी खड़ी है यार यह बिल्कुल अपनी जैसको जैसी लग रही है बड़ी जैसको है नहीं काफी ज्याद अच्छी कार है वो भी बड़ी तो एक जी वैगन है न दोनों लोग एक करके सारी गाड़ियां यहां से बाहर निकालने हैं फिलाल पहले स्ट्रेन को चले जाने तो पता चला भाई अपनी ट्रेन में ठुक जाए वैसे मैं क्या पालतू की बात कर रहा हूं वैसे गाईजर सची में जो जैनोट्रोन है ना कौफी जदा तगड़े कलर की है मैं लोग एक बार याप लोग इस गाड़ी का ना कलर देखो ध्यान से लाल मुझे ना बहुत तेजी स्पीड में लाना पड़ेगा ओ तेरी मैं इसकी अभी तो बड़ी गंदी आले ठुकती वाई अपनी गाड़ी सोले लोहे में यार देखो ट्रेन से ना गाड़ उसमें दिक्कत आएगी बाकि जो कार्स उपर रखे वी हैं जी वागन उसमें तो में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाले क्योंकि उपर से गाड़ियां इजी ली आ जाएगी तो ओके गाड़ी लेट्स को भी फिलाल फ्रैंक्लिन और मैंने एक एक करके सारी की सारी गाड़ि अपनी फेवरेट कार मिल चुकी है और सामने से एक ट्रेन और आगी थी और अच्छी बात तो यह है कि इस ट्रेन का जो ड्राइवर है वो भी काफी ज़दा बढ़िया था और मैंने इसे बोल दिया कि यह वाली जो ट्रेन है यह भी तुम अभी साइट के लेना और अपनी अपनी ट्रेन को यहां से निकाल लेना फिलाल उससे पहले हम लोग भाई वैसे बहुत अच्छी बात है उसने दूर से देख लिया था अपनी गाडियों को अपनी ट्रेन को वरना तो भाई वो सीधा ठोक देता ना लागे तो तीन-चार गाडियों को नुक्सान हो जाता क् गाडियां बची थी पिलाल भी जल्दी से हम लोग इसे अंदर लेकर चलते हैं इस वेर आूस में इस गिराज में खड़ा करने के लिए अपनी ये तो अपनी गाडिया नहीं को यह पाक कर दो आज इसको लेकर हम लोग घर जाएंगे वाई इसको नहीं वेचेंगे जो और वाला शो रूम सबसे बड़ा वाला शो रूम पूरा कम्प्लीट हुजाएगा उसके बाद हम लोगे सारी गाड़ियां ट्रेलर वे भरके बैनी के साथ महां पर मूव करवा देंगे रसे आने आपर देखो कित्ती सही सही कार है यह वाली जो पीछे यह वाली कार है ना भाई यह कार में कुछ समझनी है यह कौन सी है काफी तकड़ी लग रही है पूरी अपनी जसको जैसे है वटकसम से काफी ज़्यादा बढ़िया और यह अपनी कनवर्टेवल फर्रारी पिस्ता इसको लेकर चलता है उप है है इसका साउंड तो काफी ज़्यादा सही है तो यह कुछ इस तरीके से लगाता हूं कि दो गाड़िया यहां पर अंदर आ जाए क्योंकि जगह बहुत कम है अगर हो सकेगा ना तो मैं फ्री टाइम में से किसी दूसरे गिराज में मूव करवा दूंगा क्योंकि यार इस गिराज में कुछ भरोसा नहीं है यह बंदा बैनी के थे तो trusted है वह इस अपनी लास्ट नहीं काड़ी लेके ना भाग जा सारी जल्दी से सारी कार्स लाते हैं एक करके और इस गराज में खडी करवा दे देती तो तोंकि सबीना मैंने ओलमोंस्त सारी कि सारी गाड़िया इन जो इस गिराज में रखवा दी है और यह अपनी ला बात ध्यान से अपनी जैस को जरूर ले आई हो भाई वहाँ से, क्योंकि यार पहली बात तो वो गाड़ी है भी इतनी जाद अच्छी, और दूसरी बात तो यह कि भाई उस गाड़ी नहीं है, मैं उस रेस को चितवाया था, इसलिए भाई वो गाड़ी है, मैं कभी भी अपन से नहीं जाने दूँगा, फिलाल यार यहाँ पर यह वाली गाड़ी नहीं थोड़ी गलती लागे खड़ी करती, बट फाइनिली, यहाँ से मैंने इसे निकाल दिया है, पर अभी फिलाल के लिए हम लोग इसको इधरी पाक कर देते हैं, मुझे यह वाला गेराज ना सारी की सारी कार्स को एकदम बढ़े तरीके से अजस्ट कर दी है, यहाँ पर अभी दो कार्स और आ सकती है, बट फिर बाहर निकलने का रस्ता यह बंद हो जाएगा, मतलब गाड़ी बाहर निकालने का रस्ता बंद हो जाएगा, एक एक गाड़ी आ बाहर निकालने पड़े फिर ही ग्रीन वाली आएगी फिलाल अभी तो हम लोग जल्दी से निकलते हैं सीधा भाई मद्राजों के घर पर क्योंकि यार सीधी सी बात है हमें उसे वह बैग देना है और वह जो बैग है भाई मैंने अपनी गाड़ी मिला कर रख दिया था लैसको फड़ावट से हम लोग भाई सब अभी लुक दिखाने के चकर में सामने पिलर में जाके ठुक जाती चलो को इनियार फिलाल लुक बाद में दिखाएंगे फड़ावट से मद्राजों के पास चलते हैं उसको इसकी इंपोर्टेंट फाइल देते हैं तो सची में यह जो गाड़ी है ना देखने में पोच चके हैं सीधा मद्राजों के घर पे बड़े यार यहां पर तो इसनी नीचे वाला गेट बंद कर रहा है एक सेकेंड यहां पर अभी कंसक्शन का काम चल रहा है इतना जादा बड़ा घर है अभी इसमें भी पता नहीं क्या ही बनवाना चाहता है अभी या तो मैं पै मैक्स देखो कितना मुड़ रहा है इतना सही मूड़ रहा है काफी जदो मज़ेदार का रहा है इससे ओफ रोड़िंग करने का जो मज़ा आएगा ना भाई वह मज़ा और किसी कार में नहीं आने वाला फिलाल आगे वहले कट से मुझे अपनी गाड़ी को राइट पोड़ पर चोटा मोटा डेंट आजाता फिलाल हम लोग मदराजो के घर पर पहुत चुकी है यहां पर बंदे फोटो वगरा कीचने में लगे में मेरे साफ से मुझे अपनी गाड़ी नहीं पर खड़ी कर दी निचीए क्योंकि यार उन्होंने गेटी बंद कर रहा है खाली पीली जीदा घर में और उसको जो फाइस मैंने बैक से फाइस तो लेए नहीं एक मिनट पहले फाइस उठा लेते हैं ओकी गाइस तो भी फिलाल मैंने फाइस ले लिया अपनी गाड़ी को मैं लॉक कर देता हूं पता चला कोई चुराकी भाग जबाई बहुत साथा महांगी का र ना रखा है मतलब बहुत से लेकर पूरा वहां तक है पूरा नजर भी नहीं आ रहा हूं उस तरफें भी गार्डन है सुईमिंग पूल कुछ नगुस तो बना हूँ है मतलब बहुत साथा अमीर है डाट का घर भी इतना तकड़ा था फिलाल घर अच्छा नहीं था बहुत चादा बड़ा था बस और इसका घर भी अच्छा है और सामने की तरफ में गोल्डन रॉल्स रॉयल्स फैंटम लिमोजीन खड़ी भी है इसकी मतलब यार देख रहे हो भाई सिक्यूरिटी को अरट से बात करते हैं और यह बैग इसी को पकड़ा देता हूं क्योंकि मुर्क शक हो रहा होगा कि कहीं इस बैग में लोग नकली फाइस तो ने डाल के लिए तो वह लगी हैं चेक भी कर लेगा या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वह में इस टाइप का और भी काम दे बड़ मैं उसको साफ साफ मना कर दूँगा क्योंकि आप लोग को मालुम होगा कि माइकल क फैमिली इसी वजय से उसको छोड़ कर गई है और यह यहां पर आ भी चुक है अपने बॉड़ी गार्ट के साथ तो जल्दी से अभी हम लोग ना इससे बात करते हैं और देखते हैं भाई क्या सीन है मोबाइल निकाल के बतानी क्या चुक कर रहा है तो ओके गाइस अभी न बतानी यार सची में इसके लिए कितनी ज़्यादा इंपोर्टेंट थी भाई इसने इस फाइल के बदले हमें अपना एक विला दे दिया है यह कह रहा है तुम जाके देख लो अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो बताना अधर्वाइस ही हमें उसके बदले पैसे भी द दे दिया हो मतलब कि यार पैसे तो नहीं दिया है बट जो इसने हमें घर दिया है वो कोई नॉर्मल घर नहीं है इसने बोला है वह एक बहुत बड़ा विला है पहले एक बार इन्हा चल कर देख लेते हैं पता चला एक तुम पुराना घटी ऐसा विला और यार नहीं ऐसा नहीं हो सकता यार इसने कर हमें बोला है तो अच्छा ही होगा और वैसे इसने कर तुम एच्छा ना लगे तो तुम उसके बतले मिरसे पैसे ले लेना बिग माफिक भाई भी तुरंट दे दी ता पैसे जो बनते थे बट यार इसने तो पूरा विला पहले चल कर देखते है या डिरेक्ट तारिफ नहीं करेंगे विला चल कर देखते हैं कैसा है फिर इसको मैं बताता हूं कि मुझे पैसे चाहिए या फिर वह विला में ही मैं खुश हूँ तो के काईस लेट्स को फाइनली मैं अपनी गाड़ी लेके सीधा मिस्टर मदराजो की दी हुई लोकेशन सब लोग से बाझने वाला हूं वैसे मैं मिस्टर मदराजो को भूल रहा हूं में सब सब, ये भी मिस्टर मदराजो बट हम लोग इसको मदराजो हो फिर मिनी म क्योंकि को ні से ऐसी बुलाता है अभी फिलाल जो उसनी लोकेशन मुझे दी फाइनली मैं वहां पहुंच सो चुका हूं बट अगर यह वाला घर है तो यह काफी ज्यादा महें गई घर उसने में दे दिया मतलब क्या रहे आप लोग देखो यह जो घर है कितना जादा बड़ा है वैसे उस भाई मैं उससे साफ बोलना हो कि मुझे पैसो की कोई चुरत नहीं है यह घर देदे भाई अपना हो गया मतलब यार देखो यह घर देखने में तो ओल्मस्ट हमारे घर जैसा ही है उतना ही पुराने एकदम भी लक्शुरी नहीं काऊंगा बट काफी ज्यादा तगडी थीम पीचे की तरफ में अपने पुराने वाले घर से भी बड़ा टैनिस कोट है हां उल्मस्ट उसके बराबर ही है या फिर उससे बड़ा है चोटा तो नहीं है और घर भी सची में सामने से काफी ज्यादा तगड़ा लग रहा है एक बार इना गया इस घर में अंदर चलते हैं और बाकी सारे फ्लोर्स देखकर आते हैं कैसे हैं यहां पर एक स्विमिंग पूल है जो कि अपने पहले वाले स्विमिंग पूल से बहुत ज्यादा बड़ा है और इस तरफ में थोड़ा बहुत कॉफी एरिया बना हुआ है यह भी काफी जदा सही है सर्दियों में यहां प इसमें रूम्स की कमी नहीं है बहुत सारे रूम्स है हर तरफ गेटी गेट है इस घर में बड़ एक बार फिर भी हम लोग ऊपर चलते हैं भाई यहीं से सीडियां जा रही है उस साइड में देखके निया भाई इतना घूमलिया भी भी घर खतम नहीं हुआ है यहां पर फलोर पीहर और हो तरफ परफ टेग के इंज पेंटिंग सी पेंटिंग फीमें पूरा धर सजा पड़ा है और क्या ही लोग का रहे है ऐसे लग रहा ग्राउंड फ्लोर है यह घर का फर्स फ्लोर है और इस तरफ में क्या है पैंस की बुक्स रेट करने के लिए बना रखा यह वाला एरिया भाई मतलब बहुत ज्यादा नेक्स लेवल कर रहे हैं मैं उसे साफ बोल रहा हमें पैसे चाहिए लेट्स को फटा फट से हम लोग उपर चलते भाई मैं फाइनल कह रहा हूं यह घर अपना हो गया और अब जाके मुझे एक बैट दिखा है भाई एकी बैट रूम है के खर में शायद होगा मैंने धंक से देखा नहीं होगा इस तरफ में आगी यह वाली चत जो की सची में क काफी जदा बढ़िया लग रही है और उस तरफ में भी तीन-तीन अलग-अलग डोर्स हैं हम लोग यहां से बाहर चलते और यह भी चत देखो कितनी ज़्यादा बढ़िया अपने पहले वाले घरवे यार चत थी ही नहीं मैं लोग उपर से तो चारों तरफ काफी जदा बढ़िया रहता है यहां से भी चड़ जाएंगे और उपर चड़ता हूं एकदम टॉप पे चलेंगे और देखते हैं आखिरकार चारों तरफ क्या-क्या नजर आ रहा है वैसे वह सामने की तरफ में पता नी कॉलेज है और जो बढ़िया लग रहा है सामने की तरफ में मार अगर हम लोग चोड़ रहे हैं यहीं पर रहने आ रहे हैं और अगर माइकल की फैमिली इस घर को देखेगी न तो वह भी सीधी सी भात है वापिस आ जाएगे बड़न को उसके लिए घर दिखाना भी तो पड़ेगा फिलाल यहां से नीचे उतरते हैं और काईस अभी मैं ज लिए वैसे क्या दिखाता है घर के आगे इतनी बड़ी जगह घर के पीछे इतनी बड़ी जगह गेराज की क्या ही जरुत है अभी तक ना काईस मैंने एक बार भी यह वाला रूम नी चेक कर रहे है क्या पता यह गयराज का ईडोर हो एक बार ही मैं जल्दी से चलके देखत यहां पर भी क्या ही बढ़िया सा एक एरिया बना हुए आराम से बैठ के बात्चीत करने के लिए इधर फ्रैंकलिन ट्रैवर लेश्टर को बुला के न हम लोग प्लानिंग बगरा करेंगे और यह वाला तो आई तिंग हम बाहर का रस्ता है यह वाला गेट शायद मैंने चेक भाई यहां पर बंदे भी ओल लेड़ी है जो की गार्णिंग वेरा करेंगे घर का पूरा ध्यान रखेंगे बट सिक्योरिटी कार्णी है कैमरे वगरा यह देखो आप लोग उपर की तरफ में लगेवे हैं लाल जल्दे से हम लोग अपनी गाड़ी यहां से बाहर निकालत ऑगरणी जाते जाते एक स्कौर आम से करवा दूगहा निकालत को फ़िलाल इस वाले कट से मुझे पनी को यूटन उटन निक लिन पहुंगए छोड़ा जोड़ा बहुंड और उफ्रवर करते-करते हम लímह बिइंस निकल लेंगे इस टॉप का बेरियर लगा रहा है हमारे लिए बड़ा बट से भी मैंने तोड़ दिया है मैंने गाड़ी पीछे से ना वाश करवाई थी और आप लोग यहां पर दुबारा देख पारे हैं गाड़ी कितनी जाधा गंदी हो गई है और अभी नॉर्मल रस्ते से आता बट थोड़ो या रभी इनको इग्नोर मारते हैं फाइनली हम लोग यहां पर पहुच चुके हैं जल्दी से अपनी गाड़ी को मैं यह पर पाक करता हूं गाइस यह है एनिवल आक शेल्टर वैसे शेल्टर नहीं है नॉर्मल एक पैट शॉप है जहां पर हमें कोई भी पै पैट्स हैं और एक तो यह रॉट विलर ना भाई जबसे मैं यहां पर आया हूं भाई तब से इनका मुई नहीं बंदो रहा है थोड़ी देर शान्त हो जाओ वरना कानों में दर्दोने लग जाएगा इनको छोड़ो मैं उस साइट चलता हूं यहां पर काफी सारे अच्छ यहां पर इन्हों ने भाई पैंथर भी रखा हुआ है और उधर की तरफ में एक माउंटीन लाइन जो की साज से सूर है यह क्या ही पैट्शॉप है कसम से बता नहीं क्या बना रहा है फिलाल यहां पर यह तो में है जब हम लोग पहले डिसाइड कर लेते हैं कौन सा डॉक् इनको छोड़ो रोट फिलर तो नहीं है रोट फिलर भाई पता काम बहुत ज़्यादा हैंगे अगर कल को दिक्कत होगी न तो यह बचा लेंगे मैं बट यह स्की मेरे को ज्यादा सही लग रहा थोड़ा अग्रैसिव भी है इसको ले ले लेते हैं तो मुझे इसको देखके अभी अपना हो चुक है फड़ावट से हम लोग इसको घर पर लेकर चलते हैं यह भी काफी ज़्यादा परेशान है कि आकर इससे कहां पर लेकर जाया जा रहा है और यह जो डॉक्टर है ना इन्होंने इसका पूरा चेकप कर लिया कि इसको कोई प्रॉब्लम या फिर कोई भी इलनेस तो नहीं है कोई दिखत वाली बात नहीं है बाकी तुम कर इसका फूड आके ले जाना वह ज्यादा इंपोर्टेंट है तो फड़ावट से हम लोग घर चलते हैं रेकर रॉट विलर को देखके घुस्ता चड़ रहा है जब से आ हूँ भाई मेरे को देखके भॉ वाली सीट पर आजा वाई एक सेकंड यह आया तो यह भागता हुआ सीट में बैठने के लिए लेट्स को यह पीछे वाली सीट पर आखर बैठ चुका है मैं अब गेट बंद कर लेता हूँ भाई कसम से यह डॉक तो काफी ज़्यादा अच्छे पूरी पूरी बात वान रह आरे अपने साथ अपने घर पर रखने के लिए ले जा रहे हैं लेट्स को फड़ावट से अपनी गाड़ी में यहां से घुमाता हूं और मैं सोच रहा हूं कि आकर इसका नाम क्या रखा जाए मतलब एक नाम तो होना चाहिए ना बढ़िया सा भाई यही दिख्वत लगती अपने हसकी को लेकर चलते हैं हम लोग गाड़न में ताकि महां पर जाके मैं इसका स्टाम ही ना चेक कर पाऊं कि आकरकार अपना डॉग जाओ फूरतील है भी या फिर नहीं और हमारी बात मानता या नहीं वैसे इसको बात मनवाने के लिए पूरी ट्रेनिंग देनी कर दिया है लसको भी फिलाल मैंने अपनी गाड़ी यहीं पर खड़ी कर दिया है गाड़ी की गेट्स में लोग कर देता हूं ताकि यह भी बाहर आ जाए और अभी बाहर नहीं है हेलो क्या कर रहा है अंदर बाहर भाई काफी जदा शांत सोभाव का है बड़ इसे हम गाड़न में लेके चलता हूं इतनी जाता धीरे धीरे चल कर आ रहा है ढोक तु है कि मैं हूं मैं तिरसे भाग ले रहा हूं अभी देखते हैं यह आता या फिर नहीं क्या पता मेरे को देख हम देखी भाग क्या आने लग जाए रहे यार मैं सामने आके भिड़ गया पट इसको गाड़न में लेके चलते हैं और इसको थोड़ी पोतने आपर ट्रेनिंग देते हैं और चेक करते हैं कि आपर यह जो यहां पर बंदे खड़े हैं अपना गॉल्फ केलने आया है यह से डरते भी आपर नहीं डरते भाई सब वाव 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 बहुत सभी प्रैक्टि था भाई सोंगों की भी नहीं आ पा रहा है थो पीछे आजा चुप चाप तरको थोड़ी बहुत ट्रेनिंग देता हूं कि गाड़न काफी ज्यादा बढ़ा है यहां पर तो इसके साथ इतना दोडूंगो ना मैं एक दिन क्या बता हूं तो कि काई सबीना फिलाल मैं अपन मतलियो किसी को बढ़ना है भगा देंगे में यहां से अभी हम लोग इसको यहां पर ना बैठने के लिए बोलते हैं ओ भाई साप पूरी पूरी बात मान रहा है कुछ इस टाइप का ही डॉग मिर को चाहता बस बहुत बढ़िया इसी बात पर हम लोग इसे थोड़ा सा भीय कर जाएंगे बसे बंदों को डरा की देखती हैं यहां तो किसको डराओं किसको डराओं यहां पर काफी सारे लोग है अगर यहां पर मैंने इसे डराया ना तो इन भाई सब के पास डंडा भी है क्या पता है इसको डराता हूं यह अपना एकदम मस्त यहां पर खेलने में ल अपने हसक को बोल देता हूं कि ऐसको फोड़ी उमद बिल्कुल B etz ko शुब रकाऊने के लिए सरा अब मैं चाहूं तो अपने हसकी से-से मरवा lifelong उके मैंने इसको डराने लिए ऊप्पोल देया उसको मुझे नौ भाई उसकी ऐसी। ही है भरकि बहुत बड़या बहुत बड़या तू तू एकदम मस्ट हो गया वाई ओके तो चल फड़ावट से भी मेरे पीछे-पीछे आजा गाई इसको जल्दी से लोग लेकर चलते हैं वापिस गाड़ी में बैठते हैं अभी ना फिलाल मैं इसको घर पे शोड़ देता हूं मुझे अ बहुत मस्ती में चल जाता है और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इदर से रहा राजा यार ऐसे मत कर ओके ओके उसने सुन लिया रहा रहा है भाग क्या बड़या लग रहा है वैसे डॉक देखने में गाई इसका क्या नाम रखा जाए आप मुझे कॉमेंट सुन जाकर लगषाब है तो यहीं ओजीट ने से ट्रेणिंग देती है फोड़ी यहरकते हैं टोऑप अवह भी नहीं कुछ नहीं है जब तक यह आएगा नियुद्में अपनी गाड़ी लेकर आए जाओंगाल पटावर्शा उसे में लेंड लंबोंग नी उरूसito किताDie गारियां मैंने तरो दर छोड़ी विए तो यह इले मैं ने उसे बोला था तू आ जाई हो उसके बाद हम लोमा ंपनी सारी गारिया उठा के लाएंगे जो मैंने दरो के छोड़ी विए अहां चला गया यह आजा आजा जल्दी से आके काड़ी में बैट फटा बट तो कि काइस यह देखो अपना हसकी एकदम प्यार से आकर बैट चुक है बाई एकदम ब्लू आइस काफी जोटा मस्त इसी लग रही है गेट लॉक हो गए है लेस्ट को घर अपना पीछे यह बाई अपने घर के भार को ना आके खड़े रहता है यहां के वरकर है और तुक भार आएगा बाई तो कि अब फिलाल यह भी अपना गाड़ी से बाहर निकल कर आ चुक है लेस्ट को जल्दी से आजा घर में इसको ना भाई मैं पहले इसका जो डॉग है टैना वो दिखा देता घर से बाहर निकल के ना चले जाए वैसे यहां पर यह जो गेट है ना यह खोल तो नहीं पाएगा और इतनी ज्यादा इसली वाले जो गेट है वो खुलने भी नहीं वाले और फिर अगर यह डगगन बोस जी जिर दिन निपट गया ना उसकी बाद हम लोग चलेंगे माइक भाकता प्रोपर है बट पता नहीं क्यों नकरे दिखाता है ओके तो फड़ावट से हमें लोग चलते हैं सामने तो मैं यही बात कर रहा था कि हमें पार्क में जाने के जरूत नहीं अपना खुद का गार्डन इतना बड़ा है कि हमें लोग टैनिस कोट में जाके इसके साथ खेल सकते हैं और गूम सकते हैं और यह राज से इसका हट फिलाल यहां पर इसमें थोड़ा बहुत फूट भी पड़ा हो है बटे बहुत जाता पुराना होगा तो की काई सबीना फिलाल यह अपने डॉग आउस में जाके बैठ चुका है और यह जो भाई साब हैं यह पूर सब्सक्राइब लेकर अपनी अपनी इस नयवाले घर में आगे जितना भी एरिया यहां पर हम लोग खड़ी कर देंगे और अभी तक मैंने अपना पूरा अच्छे से देखानी है वाला पीछे टैनिस कोट के वीचे बिचे वहां बना हुआ है कर वो बात में देखेंगे ठाकर लानी है सबसे पहले तो है इसको यहां से निकालना पड़ेगा और उसके लिए मुझे इसको एकदम ना भाया साइड में जाकर लगाना पड़ेगा राम से मोड लेता हूं लेट्सको और यह फ्रैंक्लीन अपनी यह जैसको भी लेकर आ चुक है तो लगे हाथ इसको भी लोड करवा के नए वाले घर पे शिफ्ट करवा देंगे वह गर पुरा गाड़ी होई गाड़ी हों से भर जाएगा पहले दिन में और यार देखो अब हम लोग हमेशा मेशा के लिए वहीं पर रहने वाले हैं वैसा कोई रीजन नहीं है कि यह घर मुझे घटिया लगता है यह घर तो भाई अपने लिए लोस सांटोस का सबसे लगी घर है क्योंकि इस घर की वज़ा से हम लोग इतनी जादा मीर से हो गई है और यार यह सची में काफी ज़दा तकड़ा मैंशन भी है ऐसी बात नहीं है तो यह वाला घर भी मुझे काफी ज़दा बढ़िया लगता है और अगर इन दोनों को बेच दिया जाया ना तो बहुत जादा ही पैसा आजाएगा फिलाल मुझे इसको यहीं से घुमा के ले जाना पड़ेगा एक तो जो गाड़ी है ना लंबी इतनी जादा यूटन मारने के लिए कम से कम पूरा रोड जाम करना पड़ेगा तो अरा वाले फ्लोर पर ही लोड करवा देते हैं इस ट्रेलर के वैसे आर देखो मुझे ना अपनी रॉल्स रोइसको ऊपर लोड करवाना चाहिए था क्योंकि अगर अभी बाकी गाड़ी रखवाएंगे तो ऊपर वाले रैंप को नीचे करना पड़ेगा जिसके लिए नीचे वा हलकी सी रेस में ऐसे भागती है मैं क्या बताऊं बट कोई नीचे को एकदम अराम अराम से लोड हम लोग यांपर करवा देते हैं लेट्स को तो कि काई सबी फिलाल हम लोगों ने यहां पर दोनों गाड़िया एकदम प्रोपरली लोड करवा दिया है फड़ावट से हम लो लोड़ते विचारा गंदी तरह की रहा था बट कोई ने भी फिलाल इस मैं आज सोड़ा आराम अराम से चलाने वाला हूं सबसे पहले करते हैं अपनी लंबॉग नी उरुस लेने के लिए चलते हैं वो मैंने रेकना माउंटेन में एक डाम है वहां पर खड़ी करी थी रू लेकर निकलूँगा बाहर ले जाने के लिए अपनी जी वागन फिक्स होगी है कहीं भी जाना होगा उसी को ले जाएंगे तो की गाइस लेट्स को फाइनली मैं अपने ट्रक को सीधा उस लोकेशन पर लेकर पहुचने वाला हूं जहां पर मैंने लास्ट टाइम अपनी लै बाई वैसे काफी जटा डेंजरस जगा है ट्रक नीचे गया तो बाई किसी कीमत में वापस नहीं आपाएगा तो फूटी जाएगा ट्रक और ये कडी सामने की तरफ में अपनी लैंबॉग ने औरुस कितनी जादा बढ़िया लग रही है और इतनी गंदी होगी है नहीं क् मुझे पता भी नहीं है स्टार्ट होगी या फिर नहीं होगी बट कोई दिक्कत की बात नहीं है मेकानिक बगल में ही है स्टार्ट कर देगा यह वड़वट से बैट गाड़ी में देखते है इसको ओप ऐसकी आज भी इस गाड़ी का साउंड रवाई कितना बढ़िया लग अभी फटवर्ट से अपनी लंबॉग निचे वाले फ्लोर पे लोड़ करवाते हैं और इसके बात गैस अम लोग सीधा जाने वाले अपनी लंबॉग निचे वाले फ्लोर पे आजएगी बाकि दोनों गाड़िया ऊपर है अपनी एक गाड़ी हो रहा है पता नहीं मुझे तकड़ास है यहां पर सबकुछ एक्तम ओके करके दिया था पैनी ने बट कोई नी फिलाल तो के गाइस लेट्स को ओल्ड एन फड़ावट से हम लोग अपने ट्रक को लेकर निकल लेते हैं अब अपनी लंबॉग नी स्यान लेने के लिए जो कि शायद से मैंने हैली पैट पर सब्सक्राइब कर रहे हैं मतलब कि यहां एरपोर्ट है ना उसके थोड़ा आगे जाके एक हैली स्टेशन है वहीं पर मैंने उससे लास्ट इम चोड़ा था जहां तक मुझे आद है बट अबीना मुझे टेंशन इस चीज की हुरी है कि आखिर मैं अपने ट्रक को यहां से म मुड़ जाना चाहिए थोड़ा बहुत हलका फुल का टर्न मानना पड़ेगा और मैं आगे वैसे चाहूं तो मैं यहां से सीथा ले जा सकता हूं बट मुझे भाई बहुत लंबा चकर काट के आना पड़ेगा हाईवे से जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूं बहुत ज्य जादा बढ़िया करता हम लोग बहुत जादा ही प्यार से मोड लिया है लेकर चलते हैं बस जल्दवाजी के चक्कर में इधर उदर गिरना चाहे इसलिए भी मैंने इसे अराम सही चलाना है तो यह पक्का गिरेगा आगे की तरफ में वाला कट देख रहूं कितना ज्यादा डेंजरस है मतलब कि कल कोई तेजी स्पीड में आ रहा हो ना तो भाई वो तो सीधा निचे नदी में जाएगा मतलब मरेगा तो नहीं बटा फिर भी एक्सिदेंट तो बहुत गंदा ही हो जाएगा मर भी सकता ऐसी बात नहीं है और फाइनली गाइस हम लोग अपने ट्रक क को लेकर सीधा उस लोकेशन पर पहुचने वाले हैं जहां पर लास्ट टाइम मैंने अपनी लंबॉग नी से आन को पाक कर दा तो फड़ावट से मुझे इस वाले कर से अपने ट्रक को अंदर लेकर चलना है में इस राइट मोड नहीं हराम से राइट मोड थे यह वाली जो निकलते हैं और अभी ना मुझे दो बारी बीग माफिय के भाई का भी कॉल आ चुका है मेरे साब से अभी वो ना बैग लेकर हमें अपने पास मंगवारा होगा आप लोग को याद होगा कि हमने उसके ग्लास से एल रूबियो का जो एक बहुत जादा महंगा टाइगर था वो एक टाइप से ना कुछ स्टाचुई है जो कि हमने वहां से चुरा लिया था गाड़ी लोक होगी बाई ऐसे अनलोक नी छोड़ता वाही मैं तभी गाड़ी यहीं पर रहते हैं वरना तो कपके चोरी हो जाए और तू के उतर के आता है बाद बाद पे फड़ावट से ल लग रहते हैं नीचे वाले एरिया में तीन गाड़िया आ जाएंगी बड़ यहां पर तो दो ही गाड़ियों में इतना ज़्यादा स्पेस भर गया है वैसे अगर मैं उरुस को थोड़ा सा आगे कर दूँ मैं एडजस्स करके आ जाएगी तीन गाड़िया क्योंकि दोनोक काड़ियों की ने लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है और अभी तीसरी काड़ी टैर्स हो है फिलाल एक बार इना मैं पहले बिग माफिय को कॉल करता हूं और देखता हूं क्या सीन है तो अभी ना मेरी फिलाल बिग माफिया की भाई से कॉल पर बात हो गई है और वो कह रह हुआ है पतानी किस काम से है बट बिग माफिय का भाई कह रहा है कि सीधी सी बात है लोस सैंटोस में उसके हाथ में इतनी ज़्यादा पावर नहीं है तो अगर हम लोग उसको खतम कर देंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है फिलाल भाई सब दो मिनट साइड हो करने के आया है उसको मालूम है कि हम लोग यहां पर रहते हैं बट फिर भी उसके अंदर डर नहीं है बट कोई दिक्कत की बात नहीं आज उसका सारा डर खतम होने वाला है क्योंकि वो खुदी खतम हो जाएगा तो डर थोड़ी बचेगा लेट्स को फड़ावट से गाइस ह मैं काम करता हूँ फड़ावट से ने अपनी बाइक को इस माउंटेन के ऊपर लेकर चलता हूँ ताकि मुझे उसके पूरे के पूरे घर का व्यू एकदम बढ़िया तरीके से मिल जाए क्योंकि यार उसका जो घर है वो कोई नॉर्मल घर नहीं है वो एक बहुत बड़ा र हम एक्दम सही नीज दिया है उसकी पूरी की पूरी सिक्योरिटी भी उसके साथ यहाँ पर आयी वी है बट नौर्ट एंग्टन से कम सिक्योरिटी है यहाँ पर तो हम लोग चाहे तो इने भाई मार तो सकते हैं एक बोडिगाड मेर को इसका यह नजर आ रहा पीछे की मैंने उन्हें फोन करके तो बोल दिया है उसके गार्ट सामने की तरफ में खड़े हैं मैं पहले थोड़ा सा किसे ट्री वगारा के पीछे चल लेता हूं ताकि वो लोग मुझे ढंक से ना देख पाएं वैसे अर्दी को मुझे ना लग नहीं रहा कि यहां पर उसकी ज्यादा security आई है मुझे सिर्फ सिर्फ तीन चार कार नजर आ रहे हैं कम से कम दस बोडी गार्ड नजर आ रहे हैं इन सब को तो मैं चाहूं अकेले निप्ता सकता हूं जिसमें से पांच से छे तो मैं उपर अपनी स्नाइपर से डाउन कर दूंगा जिसके अंदर suppressor लगा हूँ है औ इसको मालूम पड़ा है पर इसको देखने का भी टाइम मैंने नहीं दिया लसको यह यहां पर दोनों डाउन हो चुके हैं बहुत ही गंदी तरह अपनी गन को लगी हाथ हम लोग प्रॉपर रिलोड कर लेते हैं अब जो बंदे लेफ्ट वाले गेट पे हैं उनको भी मुझ इस वजह से जरूर हो जाएगा मैं उपर चड़ नहीं पा रहा है काफी जादा अजीब सी चड़ाई है इस वाले गेट पर भी कोई ना कोई जरूर होगा 100% इसके घर के एंटर होने के चार-पांच रास्ते हैं और यहां पर भी भाई दो दो बोडी गार्ड है मैं काम करता जिसमें से तो 4 मैंने डाउन ही कर दिय है मेंगेट से नहीं जोगा मेंगेट से थोड़ा बहुत रिस्क है हम लोगे इक काम करते हैं लेफ्ट वाले हूँ यार मैं कंफ्यूज तो रहूँ यह राइट से जहाँ किसी भी एक को मारने कि अगर मैंने गलती करी मिन्स अकर उसने मुझे देख लिया तो बहुत बड़ी गरबड़ सकती है सामने की तरफ में तीन तीन भोड़ी गार्ट क्या कर रहे हैं इतने तो में गेट पे नहीं थे जितने वहां सामने है और इन में से किसी ने मुझे देख है यहां पर सामने एक बंदा और आया था इसको भी मैंने डाउन कर दिया है पीछे से भाग कर आ रहा है तू भी यहां से निकल भाई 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 बहुत ज़्यादा गलसीन हो गया है मुझे पहले यहां पर छुपना पड़ेगा तो गाई सबीना फिलाल डगण बोस इसको यहां से स्केप करवा दिया भाई भाई साब मुझे बिल्कुल भी नहीं समझा रहा है कि आकरकार यह बिग माफिय के सिक्योरिटी गाड कहां पर रहा गए है और यह अपना हेलिकॉप्टर भाई लेकर यहां से निकल रहा है रुख जाओ मैं कोशिश करता हूं इसको दाउन करने की और भाई साब कसम से हेलिकॉप्टर भी ऐसे लेकर जा रहा है कि मुझे एक भी विंडू वहां की नजर नहीं आ रही यार वह इतनी ज्यादा प्यासे नहीं निकल सकते भाई क्या यार एक शेकिन अभी इसके जो अंदर वाले बोडिगार्स है यह मेरे को बि रस्ता तो ढूंड लूँगा बट यार अभी तो सीधा अपने नौर्थ एंक्टन वाले घर के लिए निकल गया ना वहां पर जाकर मारना तो उसे बहुत जादा ही मुश्किल है मेरे साब से नहीं मुझे अभी नहीं यहां से भाग लेना चाहिए तो चलो गाई सबीना फि क्योंकि चारो तरफ बंदे तो बैठे में है और ढंक से मुझे कोई कवर भी यहां पर नहीं मिल रहा है यह भी जिंदा था इसको भी फिलाल यहां पर भी मैंने मार के पूरा खतम कर दिया है सामने के तरफ से यह मार रहा है इतनी देर से वही मैं सूचू आखिरकार फायर क कोई नहीं है ना जो भी एक काम करता हूं अपना देशी कट्टा निकाल ले थे हैं ताकि मुझे दो तीन बुलेट्स ना मारनी पड़े जो भी दिखेगा न सीधा एक गोली में उसको धेर करूंगा और भैस की यहां पर जंप भी नहीं लग रहे है इनोंने क्योंकि पैर प आचुके हैं यहीं से मैं इनको मारने की कोशिश करता हूं ओ ओ ओ ओ एक सेकिंड थोड़ा सा और अंदर होना पड़ेगा क्योंकि कोई बंदा मेरे पास में है जो कि मुझे शॉट गन मारने की कोशिश कर रहे हैं यहां से यहां अगर एक आर्पीजी होती ना सीधा इनका मेरे साबसे ना गाइस मुझे यहां से भाग लेना चाहिए डगन बहुत से निकल चुका है कोई भी फायदा नहीं है सारी गल्ती बिग माफिया की भाई कि अगर वो अपने बंदे यहां पर भेज देता वैसे कोई फायदा नहीं होता वो सीधा तीन सेकिंड भी नहीं लग यहां पर काफी सारे बंदे यहां पर अपनी एकदम मस चलाएंगे अल्मोस सारे डाउन हो गए है इस साइड पर नहीं यार यह कहां से निकल निकल कर आ रहे हैं भाई यह लोग कहां पर छुप रखे थे तुम इतनी देर से भाई एक ओ तेरी भाई पीछे भी गाफी सारे बंदे है इसको मैंने डाउन कर रहा है पड़ा पटसे नहीं पहले यहां पर कवर रहे तो तेरी कवर भी कहां लिया है जहां लेडी इतनी सारे बंदे बैठे वे हैं भाई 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 अच्छा यह लोग इसके अंदर छुपे होई थे भाई खतरनाक ट्रेनिंग दे रखिया भाई डगगन बोस ने अपनी गार्ट को दो यह वाल एरिया मैं इधर से भी कोई तो मेरे को मारने की कोशिश कर रहा है ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ दिग गए भाई दिग गए बाहर तो निकलना पड़े ले तेरी हाथ पी मैंने शॉट बजाया बट उसे कुछ हुआ नहीं रुक जाओ अब सीधा इसके कटा पड़ेगा सीधा वो भी मुह पे अंदर बी वंदा अंदर बी वंदा एक मिनट एक सकिट ले पेट में खागा रिलोड बहुत गलत टाइम पे लगाई हैं नहीं सारा काम गड़ बड़ कर दिया या तो यार मुझे ना वेट करना चाहा था बट मैंने सुचा कि यह निकलना जाए बंदे अब फुर बंदे अ इसकी लोस सेंटोस वाली सिक्योरटी है गाडियान ले लेके यह लोग यहां पर आ रहे होंगे सामने की तरफ में कोई बचा तो नहीं है न दो बंदे थे वैसे इधर मेरे इसाब से फटभी मैंने एक को मार दिया है जल्दी से गाइस यह वाली जो गाडियान इसको यहां से म पड़ेगा कि चार-पांच बुलिट्स मेरे भी लग गई है अभी फटवट से हॉस्पिडल या फिर डॉक्टर के पास निकलते हैं वरना अपनी जो हालत है भाई धीरे धीरे बहुत जादा खराब होती जाएगी और गाईस आप लोग देख पारे हो भाई कुछ इस टाइ बोल दे कि तुमने अपने बोडी गार्स टाइम पे नहीं भीजे जिस वैसे डगगन बॉस हमारे हाथ से निकल चुका है और यार वो कह रहा है चलो कोई दिखत की बात नहीं उसने डेव से बात कर लिया है उसके तरूना हम लोग गाईस वह बैग जिसके इंदर हमने एल र यहां पर कोई तो बंद आया और उसने सीथा बेस्पोल बैट मेरे मारना शुरू कर दिया है और यह पता नहीं मुझे ओ भाई पीछे घर के अंदर बंद है तो गाइस देखो भी ना फिलाल हम यहां पे बहुत पूरी तरह फस चुकी है है यहां पर आ चुका है यहां यहा इस पूल बैट ही मारे जा रहे हैं एक मिनिट के लिए रुप जाओ भाई मैं चाहूं तो अपनी गंस निकालके ने ठोक दूँ पर टीन लोगों ने मेरे उपर एम कर रहा है और वो देखो सामने बालकुनी में रूबियो वहां पर आया हूँ है उसने पनी सिक्योरिटी न मारते मारते तो की गाइस अभीना फिलाल मुझे होश आ चुका है और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि इन लोगों ने मुझे किसी बहुत साथा खतरनाक सी जगा पे लाके बंद कर दिया हमेशा हमेशा के लिए और यार यह जगा सची में बहुत जादा डेंजर भी पता नहीं किसी की तो आवाज आ रही है बाहर से इसका मेरे पास लकडी टुकड़ा और एक टॉर्च मेरे पास जो क्याने रहती है और एक है यह बोटल का पीज पता नहीं यह सारे के सारे वैपन्स लेकर यहां पर एक विंडो था है वाली विंडो भाई मैं आगे भी नहीं जा पाऊंगा और अगर आगे जा नहीं कोशिश करें नहीं से कुछ गिर वराना जाए मेरे उपपर यह कोई बहुत पुरानी बिल्डिंग है जो कि पूरी मेरे सबसे टोट आपसे ना पहले हां साइड में बैठ जाता हूं मेरे पास यह जो कांच का टुकड़ा है ना भाई यह भी काम आने वाल है तो ओकी गाइस अभी ना फिलाल मैंने बोटल पीस अपने हाथ में ले लिया है और मुझे इसके तरू उसे एक ही बार में खतम करना है मतलब कि मुझे धीरे-धीरे आगे पढ़ना है एक बंदा वहां नीचे भी खड़ा हुआ है तो गैस देखो फिलाल जो बंदा नीचे खड़ा हुआ है ना वहां से आगे जाने का नाम लेही नहीं रहे और एक शेकिन भाई सब यह कहां से आ गया पैस कि मैं अपना नीचे देखने म आ रहा था ना उससे मिल गया था मुझे और शाय से ना गाइस टॉयलेट में भी कोई ना कोई तो है मुझे आवाज आ रही है अंदर से बारी मैं चलकर देखता हूं भाई यहां पर बंदा टॉयलेट कर रहा है खड़े होके इसके भी मैंने का रख के जो सीधा सारी सर पे बेस्बॉल बैट बजा दिया है तुम लोगों ने मेरे को पकड़के बहुत बड़ी गल्ती कर दी एक सेकिंड यह सब क्या है इससे तो दूरी रहते भाई कसम से बहुत जादा डेंजरस लोग है यार मैंने गल्ती कर दिया रहे लूब उसे पंगा लेके अभी यह यह है कुछ ढंक से नजर भी नहीं आ रहा साइट साइट से चलता हूं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और यहां पर भी एक बंदा खड़ा हुआ है तो गाइस शायद से इस पंदे ने मुझे देख लिया है मेरे बस बस अब एक ही ऑप्शन है बेस्बॉल बैट लिजा के उस अब ही इससे ना मुझे एक फुटी साइवन मिल चुकी है इसके अंदर एमो बहुत ज्यादा कम है और सामने भी एक बंदा था जिसने मुझे देख लिया है यहां से कवर ले तो मुझे कम से कम एमो यूस करनी है उनको मार के डाउन करना है लेट्स को एक ही परफेक्ट गो मेर को मारने कोशिश कर रहा था नीचे वाले फ्लोर पे भी था दोनों को मैंने डाउन कर दिया है और यह जो आप देख पा रहे हो ना भाई यह सची में कोई स्कूल या फिर हॉस्पिटल है जिसमें एकदम गंद मचा हुआ है बाई मतलब कितना चाहता डेंजरस ता लग भी नहीं है इसलिए थोड़ा बहुत एकदम संभाल संभाल के हम लोग उसकरने वाले हैं टोटल 14 अमो मेरे पास पची है इन लोग की गन में से थोड़ी बहुत आमो तो मिली जाएगी मेरे को लेस्ट को मैं से मैं पूरी रिलोड कर लेता हूं और अभी मैं आ चुका हूं स लोगों ने बंद कर रखा है आप लोग आपर देख पारें किस तरी किसे नोंने प्लैंक्स लगा कि उसे पूरा एकदम ही बंद कर दिया ताकि कोई भी यहां से बाहर ना निकल पाए यार मिरे को कसम से बहुत ज़दा डर लग रहा है इस वाले रूम में तीन चार बंदे से और अभी ना इन लोगों को मालूम पड़ चुका है मैंने कोई ना कोई हरकत करी है और इन्होंने यहां पर सबने मेरे को जोंड़नाय स्टार्ट कर दिया है फटा फटसे न मैं यह से निकलता हूं सीधा उपर वाले फ्लोर पर इसकी भी मैं गल उठा लेता हूं आपर ए मार के गया हूं और और भी काफी सारे यहां पर आ चुके हैं मुझे यहां से सीधा उपर ही निकलना चाहिए यहां पर भी एक बंदा खड़ा हूँ था इसको भी मैंने मार दिया है कसम से एक मिनट रुख जबाई एमो मेरे पास पूरी खतम हो चुके भाई वोल के बीचे क इतने गंदी चकत पर चुपा हुए बिल्कुल नजर भी नहीं आया था यहां पर ना काफी सारे अलग-अलग रूम से मेरे साब से कोई ना कोई तो ऐसा रूम होगा जहां से मैं बाहर निकल सकता हूं मैं इसे वहां की विंडो टूट सकती है यह विंडो ना ओल्मोस सारी क सारी पूरी सील हो रुकिया खुलने का नाम ही नहीं ले रही है और यह का जगा एक सेकिंड मैं अपने हार्थ में लगे हां टोड़ ची भी रखता हूं ता कि मुझे पूरा-पूरा एकदम सब कुछ नजर आता जाए यह कैसे बिल्डिंग है पूरी ऐसे लग रहा है भी ब पड़ी बिल्डिंग है ना बूल बूले ऐसे कम नहीं है यह किसी नहां पर एक बंदा और था इसको भी मैंने मार के डाउन कर दिया लेस्ट कू रूम नंबर 303 इसके अंदर हम लोग चलते हैं यहां पर गाइस एक कंप्यूटर एक रेडियो है और यह देखो बाई यह एक दीरे-दीरे मैं यहां से आगे बढ़ता हूं रूम नंबर 304 यह वाला रूम मैंने भी तक चेक नहीं कर रहा है और अभी मैंने इसको मार के डाउन कर दिया है पता नियार क्या है भाई सारी विंडो इतनी बुरी तरह बंद कर रहे है ना मतलब क्या विंडो टूटने की त तो समझा जाए किसी विंडो से आर पार कभी कुछ नजर नहीं आ रहा है यहां पर इसके ऊपर एक फ्लोर ओके नहीं यारे टौ फ्लोर है यहां पर कैमरे भी लगा रहे हैं लो भाई कैमरा तो मैं लग यहां तोड़ दूगा ताकि यह लोग मेरे पर निक भाई बहुत सार सारी में बंद कर देता हूं यहां से वाला जो लीवर है ना मुझे इसको शाय से डाउन करना होगा तो ओके गाइस अब मैंने इस लीवर को डाउन कर दिया है और आप लोग आपर देखो भाई अभी कितना जादा अंधेरा हो गया है अभी अपने लेना यह जगा काफी ज़्यादा बढ़ी है मैं किसी ना रूम में छुपके बैठ जाता हूं रूम नहीं यह काम करते हैं ट्वालेट था एक कोड़ना पड़ेगा और अभी तो कुछ नजर भी नहीं आ रहा तोर्च निकालता हूं अरे यह वाला CCTV वैसे मैंने तोड़ दिया है तोर्च निकालके हम लोग किसी जगह पर जाके छुपी जाते हैं यह लोग अभी मेरेको नहीं रून पाएंगे यह रूम मेरेको काफी सब्सक्राइब करना मैं सोच रहा था कि यह नहीं जदा बड़ी अलग रहा है फटाफट से नहीं यहीं पर साइड में छुप जाता हूं और देखता हूं किसी नहीं किसी तरीके से लेस्ट या फिर बिग माफिय के भाई को कॉन्टैक्ट करने का तो चलो आज किस वाली वी को का नाम क्या रखेंगे इतना बड़ी घर मिल चुका है माइकल की फैम्ली वापिस आजाएगे बट अभी बहुत ही गलास सीन हो गया है तो चलो यार को इनी फिलाला भी हम लोग यहीं पर छुपके रहते हैं और हां यार जिसने इस्टर्राम पर फोलो कर लो कर दो कर दो